हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूँ सब अच्छे होंगे। तो एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल study shop पर। तो आज का अपना जो टॉपिक है वो है compound interest. अपने पिछले टॉपिक में simple interest कर चुके हैं, compound interest आज का जो टॉपिक है चक्रवर्ती ब्याज। आज अपने चक्रवर्ती ब्याज के क्वेश्चन करने वाले हैं और इसके concept सब समझने वाले हैं। सबसे पहले जो चक्रवर्ती ब्याज है उसको निकालने के लिए अपने आज एक बिल्कुल सिंपल वे से, बिल्कुल एक ट्रिकी वे से इनको क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। तो आज जो मैं आपको technique बताऊंगा उससे आप simple interest और compound interest दोनों एक ही ट्रिक से बिल्कुल इजी वे से निकाल सकते हैं, चाहे किसी भी type का आपको क्वेश्चन दिया क्यों ना गया हो। तो इसको निकालने के लिए अपने देखते हैं, जैसे आपको क्वेश्चन में दिया गया है प्रिंसिपल यानी मूलधन आपको दिया गया है दस हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये, और आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट जो दी गई है वो दी गई है दस परसेंट, और टाइम जो आपको दिया गया है वो दिया है तीन साल का। तीन साल का आपको निकालना है compound interest यानी चक्रवृद्धि ब्याज फाइंड आउट करना है। तो इसको निकालने के लिए सबसे पहले एक तो देखते हैं इसको फॉर्मूला वे से, मतलब इसको बेसिक तरीके से अपने कैसे निकाल सकते हैं। पहले देखते हैं अपने इसको बेसिक तरीके से, उसके बाद अपने इसको ट्रिक से करेंगे। तो इसका जो बेसिक है, बेसिक से इसका जो फॉर्मूला आपको दिया जाता है वो है आपका फॉर्मूला मिश्रधन इज इक्वल टू मूलधन वन प्लस रेट यानी ब्याज बटा सौ की पावर एन, एन जो आपका टाइम आ गया या समय, ये हो गया आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट यानी ब्याज की दर। इसको देखते हैं हमने amount is equal to principal one plus R बटा सौ की पावर टी। पहले तो ये आपका फॉर्मूला, इस फॉर्मूला से इसको सोल्व करना है तो प्रिंसिपल आपको दस हज़ार दिया गया है, वन प्लस रेट आपको दी गई है दस परसेंट बटा सौ की पावर टाइम यानी तीन साल। इसको निकालेंगे तो आपका आएगा दस हज़ार, ये जीरो जीरो कैंसिल, इसको सोल्व करेंगे तो आपका आ गया ग्यारह बटा दस। तीन साल का दिया गया, इसका मतलब इसको तीन बार इससे मल्टीप्लाई कर देंगे अपने, टेन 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 आपका तीनों कैंसिल। इसका आपका जो आंसर आ जाएगा जब इसको अपने सोल्व करेंगे वो आ जाएगा तेरह हज़ार तीन सौ दस रुपये। ये तो हो गया आपका बेसिक, बेसिक फॉर्मूला से, बेसिक से इसको कैसे सोल्व कर सकते हैं। अब देखते हैं इसको अपने ट्रिक से कैसे सोल्व कर सकते हैं। जैसे आपको एक एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे आपको आसानी से इसको सोल्व कर सकते हैं। सबसे पहले जो आपको मूलधन दिया गया है वो दिया गया है दस हज़ार रुपये, और निकालना कितने साल का है, जब आपको जितने साल का निकाल रहा हूँ उतने साल का इस बार इस तरह बना लेंगे अपने। रेट आपको जो दस परसेंट दी गई है, दस परसेंट रेट की आपकी फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, वन बाई टेन, एक बटा दस। तो एक बटा दस को तीन बार अपने लिख देंगे अपने। तो सबसे पहले अपने को क्या करना है, इसका निकालना है एक बटा दस। दस हज़ार का एक बटा दस क्या होगा, एक बटा दस, दस हज़ार का एक बटा दस क्या होगा, जीरो से जीरो कैंसिल, एक हज़ार यहाँ पे आ जाएगा आपका एक हज़ार। इसी प्रकार इसका भी आ जाएगा एक हज़ार, इसका भी एक हज़ार। तो ये आपका आ गया तीन साल का simple interest. सिर्फ ये जो ऊपर ऊपर की वैल्यू है ये आपका सिर्फ simple interest आ गया। अब इसको compound interest निकालने के लिए आगे करेंगे, इसका एक बटा दस, इसका एक बटा दस कितना आएगा, हंड्रेड। वन थाउजेंड का एक बटा दस कैसे निकालेंगे, जीरो से जीरो कैंसिल, हंड्रेड आ गया। उसी प्रकार ये यहाँ पे ख़त्म, इसका आगे करना है तो इसका, इसका भी एक बटा दस और इसका भी एक बटा दस, इन दोनों का एक बटा दस आ गया सौ, और दूसरे का एक बटा दस सौ, और सौ का एक बटा दस कितना आएगा, दस। तो ये आपका आ गया टोटल compound interest. जब इन सबको टोटल कर लेंगे आपका बन जाएगा तीन हज़ार, तीन हज़ार तीन सौ दस रुपये। तीन हज़ार तीन सौ दस रुपये तो आपको आ गया compound interest. और इन तीनों का टोटल करेंगे, एक हज़ार का तीन बार तो तीन हज़ार रुपये आपका आ गया simple interest. और निकालना क्या अपने को, मिश्रधन। मिश्रधन निकालना है तो सीधा दस हज़ार में तैंतीस सौ ऐड कर देंगे, तैंतीस सौ दस को ऐड कर देंगे तो ये आपका आ गया तेरह हज़ार तीन सौ दस रुपये। और simple interest का मिश्रधन निकालना हो तो इसमें तीन हज़ार ऐड कर देंगे तो आ जाएगा आपका तेरह हज़ार रुपये। तो ये आपका इस ट्रिक से आप किसी भी type के क्वेश्चन सोल्व कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में अपने इस वैसे जितने भी चक्रवृद्धि ब्याज पे compound interest पे आपके क्वेश्चन बन सकते हैं उन सब क्वेश्चन को करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिए। तो इसमें देखते हैं आपका अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन जैसे आपको ये नेक्स्ट type का type सेकंड, इस type में आपको जैसे दिया गया है, आपको बोल दिया compound interest दिया गया आपको तीन साल का जो compound interest है वो आपका छः हज़ार पाँच सौ दस रुपये, ये आपको तीन साल का compound interest दिया गया है। और आपको रेट दी गई हो साढ़े बारह परसेंट, आपको क्या फाइंड करना है, फाइंड मूलधन, यानी प्रिंसिपल, ये आपको फाइंड करना है। तो इस type के क्वेश्चन को कैसे सोल्व करेंगे? तो इसको अगर फॉर्मूला से अपने सोल्व करने बैठेंगे तो इसमें बहुत टाइम लग जाएगा। तो इसको अपने करते हैं अपने इस वे से। तो इसमें अपने को साढ़े बारह परसेंट रेट दी गई है। साढ़े बारह परसेंट जो रेट दी गई है इसकी आपकी फ्रैक्शन वैल्यू बनेगी एक बटा आठ। एक बटा आठ बन गई आपकी फ्रैक्शन वैल्यू। अपने को तीन साल का निकालना है, एक बटा आठ, एक बटा आठ और एक बटा आठ। अब आपका मिसिंग क्या है? आपका मूलधन मिसिंग है। तो मूलधन अपने मान लेंगे आठ इंटू आठ इंटू आठ। जो नीचे तीन वैल्यूज दी गई है उन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे अपने। इन तीनों को ही क्यों मल्टीप्लाई करेंगे? आप मानने को कुछ भी सौ मान सकते हैं, दो सौ मान सकते हैं, पर जब इन तीनों का मल्टीप्लाई करके आप निकालेंगे आठ इंटू आठ इंटू आठ जो है आपका आएगा पाँच सौ बारह। इसको सोल्व करना इजी रहेगा क्योंकि ये सब आठ से कट जाएगा। तो आप वो वैल्यू लो जिसको सोल्व करना बिल्कुल इजी रहे। तो अपने ले लिया पाँच सौ बारह, ये अपने एज्यूम किया है। इसको आप कुछ भी मान सकते हो, हंड्रेड थाउजेंड कुछ भी मान के चल सकते हो, पर अगर आप इन तीनों का मल्टीप्लाई करके लेंगे तो इसको काटना इजी रहेगा। तो पाँच सौ बारह का एक बटा आठ, पाँच सौ बारह का पाँच सौ बारह बटा आठ करेंगे तो ये आपका आ जाएगा चौंसठ, इधर भी आपका चौंसठ और इधर भी चौंसठ। फिर इसका एक बटा आठ निकालेंगे तो ये आ गया आठ। फिर इन दोनों का एक बटा आठ, एक बटा आठ, आठ और आठ, और आठ का एक बटा आठ एक। तो ये आपका आ गया compound interest. जब इन सब का टोटल करेंगे तो आपका आ जाएगा दो सौ सत्रह, दो सौ सत्रह यूनिट्स। अब आपको दिया क्या है, compound interest दिया गया है पैंसठ सौ दस रुपये तीन साल का, अपने निकाला है दो सौ सत्रह। तो इस दो सौ सत्रह यूनिट्स की जो वैल्यू है वो हो जाएगी पैंसठ सौ दस रुपये। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पैंसठ सौ दस बटा दो सौ सत्रह। और अपने को निकालना क्या है, मूलधन। मूलधन अपने पाँच सौ बारह यूनिट मान के चले थे, तो उसको निकालने के लिए पाँच सौ बारह यूनिट्स की वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी, पैंसठ सौ दस बटा दो सौ सत्रह गुणा पाँच सौ बारह। जब इसको सोल्व करेंगे तो ये आपका दो सौ सत्रह से तीस पे जाएगा और आपका आंसर जो निकल कर आ जाएगा वो आएगा पाँच सौ बारह गुणा तीस, यानी पंद्रह हज़ार तीन सौ साठ रुपये आपका आ गया मूलधन। जब आपको मूलधन ना दिया गया हो, इसमें आपको मूलधन नहीं दिया गया था, सिर्फ आपको इंटरेस्ट दिया गया था, तो इन क्वेश्चन को आप इस type से सोल्व कर सकते हैं। अब देखते हैं इसमें एक और type का क्वेश्चन आपका किस type का बन सकता है। अब ये आपका एक और type का क्वेश्चन आ गया। इस क्वेश्चन में आपको क्या दिया गया है, कोई मूलधन का तीन साल का मिश्र धन छः हज़ार नौ सौ तीस रुपये है। अगर पहले साल ब्याज पाँच परसेंट हो, दूसरे साल दस परसेंट और तीसरे साल पच्चीस परसेंट हो, तो मूलधन निकालो।
पिछले क्वेश्चन में आपकी जो ब्याज की जो दर है वो सब सिमिलर सेम आ रही थी, इसमें आपको तीनों साल की अलग अलग ब्याज दर दे दी। तो इस type के क्वेश्चन को कैसे सोल्व करेंगे? इसको सोल्व करने के लिए अपने उसी वे से सोल्व करेंगे। जैसे तीन साल का दिया गया आपकी तीन लैक्स आपने बना ली, आपको पहले साल का कितना दिया गया है? पाँच परसेंट। पाँच परसेंट की आपकी फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होगी? एक बटा बीस। उसी प्रकार दूसरे साल आपको कितना दिया गया है? दस परसेंट। दस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू होगी आपकी एक बटा दस। तीसरे साल पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू है एक बटा चार। अब आपको मूलधन नहीं दिया गया है तो इसके अंदर मूलधन अपने को निकालना है, तो मूलधन अपने मान लेंगे। मूलधन आप कुछ भी मान सकते हैं, पर मूलधन को मानने के अपने इन तीनों का मल्टीप्लाई करेंगे, बीस गुणा दस गुणा चार। इन तीनों को जब मल्टीप्लाई किया तो ये आपका आ गया आठ सौ। आठ सौ जब मानेंगे तो इसको इजी कर, सोल्व करना बिल्कुल इजी हो जाएगा। जब आठ सौ मान लिया तो आपकी सारी वैल्यूज़ इक्वल में आएगी, मतलब आपको पॉइंट्स में वैल्यू नहीं आएगी। अगर इसको सौ, दो सौ कुछ भी मान के चलेंगे तो आपकी वैल्यू आ जाएगी सारी सारी पॉइंट्स में, तो उसको सोल्व करना बहुत लेंथी हो जाता है। इसलिए अपने इन तीनों का मल्टीप्लाई करके वो वैल्यू अपने मान लेंगे। ये मान लिया आपने मूलधन। अब इसको सोल्व करेंगे। आठ सौ का एक बटा बीस कितना होगा? ये होगा चालीस। उसी प्रकार आठ सौ का एक बटा दस अस्सी। आठ सौ का एक बटा चार कितना होगा? दो सौ। ठीक है, यहाँ तक तो आपको आ गया समझ। अब देखते हैं इसमें, अब जो यहाँ पे निकालेंगे अपने, इसमें निकालेंगे चालीस का एक बटा दस यानी चार, चालीस का एक बटा दस निकालेंगे। अब जो आगे की वैल्यू जाएगी उसके अंदर इस चालीस का निकालेंगे पहले एक बटा चार और इस अस्सी का निकालेंगे अपने एक बटा चार, क्योंकि इस साइड में आपकी एक बटा चार की वैल्यू चल रही है। जिस साइड में जिस चीज़ की वैल्यू चल रही हो उसमें वही निकालेंगे अपने। इस चालीस की एक बटा चार की वैल्यू आ गई आपकी दस और अस्सी की एक बटा चार की वैल्यू आ गई बीस और फिर आपका चार आ गया। इस चार की भी एक बटा चार की वैल्यू निकालेंगे अपने, ये आ गई एक। तो ये हो गया आपका सारा का सारा ब्याज इसका, ये हो गया सबका सब ब्याज। तो इस हिसाब से आपका चक्रवृद्धि ब्याज कितना बन गया, इन सबका जब टोटल करेंगे तो ये आपका बन जाएगा चालीस अस्सी दो सौ और चार और दस बीस को इन सबको टोटल करके आपका तीन सौ पचपन यूनिट्स। अब ये जो तीन सौ पचपन यूनिट्स हैं, ये वैल्यू किसकी आपको? तीन साल का मिश्र धन दिया गया है छः हज़ार नौ सौ तीस रुपये। तीन सौ पचपन यूनिट जो बनेगी आपकी, तीन सौ पचपन यूनिट छः हज़ार नौ सौ तीस के बराबर नहीं होगी, क्योंकि ये सिर्फ आपको मिश्र धन दिया गया है। तीन सौ पचपन यूनिट तो सिर्फ ब्याज की बनेगी। तो मिश्र धन निकालने के लिए अपने क्या करेंगे, मूलधन प्लस ब्याज इज इक्वल टू मिश्र धन होता है आपका। तो मूलधन को अपने 800 यूनिट माना था और ब्याज आपको कितना यूनिट दिया गया है, तीन सौ पचपन यूनिट। 800 प्लस तीन सौ पचपन यूनिट की वैल्यू अपने को दी गई है छः हज़ार नौ सौ तीस रुपये। आठ सौ और तीन सौ पचपन का टोटल आपका आएगा ग्यारह सौ पचपन। ग्यारह सौ पचपन यूनिट की वैल्यू जब छः हज़ार नौ सौ तीस रुपये दी गई है तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, छः हज़ार नौ सौ तीस बटा ग्यारह सौ पचपन। और अपने को क्या निकालना है, मूलधन निकालना है, यानी 800 यूनिट की वैल्यूज निकालनी है। तो इसको डायरेक्ट 800 से मल्टीप्लाई कर देंगे। जब इसको आप सोल्व करोगे तो आपका ये आएगा अड़तालीस सौ रुपये आंसर। अड़तालीस सौ रुपये आपका आ जाएगा मूलधन। इस प्रकार आप इन क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। अब आपका मूलधन अड़तालीस सौ रुपये आ गया तो इससे आप ब्याज भी निकाल सकते हैं। ब्याज जैसे हम तीन तीन सौ पचपन यूनिट मान के चले थे अपने, तो 800 यूनिट की वैल्यू जब आपकी आ गई अड़तालीस सौ रुपये, आपको ब्याज फाइंड करना है। तो एक यूनिट की वैल्यू बटा आठ सौ और तीन सौ पचपन यूनिट आपका ब्याज है, इसको तीन सौ पचपन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो इस प्रकार आपका आंसर आ जाएगा। और इसी से आप साधारण ब्याज फाइंड करना है तो इन तीनों का टोटल करके उस यूनिट की वैल्यू निकाल लेंगे। और साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का डिफरेंस फाइंड करना है तो सिर्फ इनको टोटल करके निकाल लेंगे। तो देखते हैं इसमें आपका आगे एक और क्वेश्चन। इस चक्रवृद्धि ब्याज में इस टाइप के क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। इस क्वेश्चन में आपको क्या दिया गया है, किसी राशि का दो साल का साधारण ब्याज दो सौ रुपये है और चक्रवृद्धि ब्याज दो सौ बीस रुपये है, तो मूलधन निकालो। तो इसको अपने देखते हैं, दो साल का यानी दो साल अपने बना लिए, दो साल का साधारण ब्याज है दो सौ रुपये, तो पहले साल का सौ रुपये होगा, दूसरे साल का भी सौ रुपये, क्योंकि साधारण ब्याज हमेशा इक्वल रहता है। और दो सौ बीस रुपये आपको चक्रवृद्धि ब्याज दिया गया है, इसका मतलब बीस रुपये एक्स्ट्रा है। इन तीनों का टोटल यानी ये बन गया आपका चक्रवृद्धि ब्याज। तो अब अपने को निकालना क्या है, मूलधन निकालना है, ठीक है। तो मूलधन निकालने के लिए क्या करेंगे, इससे इसकी वैल्यू की तरफ जाएंगे। सौ का कितने परसेंट बीस है, वो आपकी आ जाएगी रेट परसेंट, यानी कि सौ का कितने परसेंट बीस है, सौ का कितने परसेंट बीस है, इससे आपकी रेट परसेंट की वैल्यू आ जाएगी। जीरो से जीरो कटा यानी बीस परसेंट, सौ का बीस परसेंट बीस है, इसका मतलब बीस परसेंट आपकी आ गई रेट यानी दर। और अब देखते हैं एक्स का बीस परसेंट अपने मूलधन मूलधन निकाल रहे हैं, मूलधन को एक्स मान लेते हैं अपने, एक्स का बीस परसेंट ये आपको दिया गया है सौ, यानी इसका जो बीस परसेंट है वही होगा सौ, एक्स का बीस परसेंट सौ, यानी एक्स की वैल्यू आ गई आपकी पाँच सौ रुपये, आपका मूलधन आ गया पाँच सौ रुपये। अब देखते हैं इस क्वेश्चन को, बीस परसेंट अपनी रेट परसेंट आ गई, बीस परसेंट को अपने लिखेंगे एक बटा पाँच फ्रैक्शन वैल्यू में, इसको लिखेंगे एक बटा पाँच, यहाँ पे भी आपका आ जाएगा एक बटा पाँच। इसको चेक करके देख लेते हैं, पाँच सौ का एक बटा पाँच सौ आ गया, पाँच सौ का एक बटा पाँच सौ, सौ का एक बटा पाँच बीस। तो इस प्रकार आप वापस मतलब इससे रिवर्स भी जा सकते हैं आप मूलधन की तरफ, इससे आपका मूलधन निकल के आ गया। अब देखते हैं इसके अंदर एक और क्वेश्चन, जैसे आपको तीन साल का simple interest, simple interest तीन साल का आपको दिया गया है दो सौ पच्चीस रुपये और compound interest आपको दिया गया है दो साल का, ये तो आपको तीन साल का दिया गया हो और compound interest दो साल का आपको एक सौ तिरपन रुपये दिया गया है। तो आपको बोला है मूलधन निकालो। अब मूलधन कैसे निकालेंगे, जब आपको simple interest दिया गया है तीन साल का और compound interest दो साल का, उस क्वेश्चन के अंदर अपना दो साल का दिया गया था simple interest, तो करना क्या आपको दो सौ पच्चीस रुपये तीन साल का है, इसका मतलब एक साल की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी निकल के seventy five rupees. Seventy five rupees आपका एक साल का simple interest हो गया। तो अपने दो साल की बात करते हैं, पहले साल का हो गया सेवेंटी फाइव, दूसरे साल का सेवेंटी फाइव, ये हो गया दो साल का आपका simple interest. Compound interest दिया गया आपको एक सौ तिरपन रुपये, सेवेंटी फाइव और सेवेंटी फाइव को टोटल करेंगे आपका बनेगा, जब डेढ़ सौ रुपये simple interest आ गया तो इसमें कितना एक्स्ट्रा है, तीन रुपये एक्स्ट्रा है, यानी एक सौ तिरपन रुपये करना है। एक सौ तिरपन में से माइनस करेंगे जब डेढ़ सौ तो आपका आएगा तीन रुपये, मतलब ये तीन रुपये आपकी आ गई वैल्यू यहाँ पे। ये हो गया दो साल का compound interest. अब इससे वापस अपने रिवर्स करेंगे, पिचहत्तर का कितने परसेंट तीन है, अपनी दर निकल के आ जाएगी इससे पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस सौ का सौ, ये तीन से तीन कैंसिल, आपकी रेट आ जाएगी चार परसेंट। यहाँ पे जब चार परसेंट है तो यहाँ पे भी चार परसेंट और यहाँ पे भी चार परसेंट। इसको मान लेते हैं हमने एक्स, एक्स का चार परसेंट आपको दिया गया है सेवेंटी फाइव, तो इससे एक्स की वैल्यू आ जाएगी निकल के आपकी पचहत्तर इंटू सौ बटा चार, ये जाएगा पच्चीस पे। जब आपने इसको सोल्व करेंगे पचहत्तर इंटू पच्चीस, ये आपका आ जाएगा अठारह सौ पिचहत्तर रुपये। ये आ गया मूलधन अठारह सौ पिचहत्तर रुपये। अब आपको इसी क्वेश्चन में बोल दिया कि मिश्र धन फाइंड करो, तो मिश्र धन की आपकी वैल्यू कौन सी होगी, मूलधन प्लस ब्याज। दो साल का ब्याज आपको एक सौ तिरपन रुपये दिया गया है। जब इन दोनों को टोटल करेंगे तो आपका बनेगा दो हज़ार अट्ठाईस रुपये। ये आपका आ गया मिश्र धन। तो इस प्रकार आप इन क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। देखते हैं ये क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आपको दिया गया है दो साल का साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर सोलह रुपये है और तीन साल का चालीस रुपये है, तो मूलधन निकालो। तो इसको सोल्व करते हैं हमने। इसमें आपको टाइम है जो दो दिया गया है, एक तो दो साल और दूसरा तीन साल का, और आपको रेट है दर वो भी आपको नहीं दी गई है, और आपको जो मूलधन है वो भी नहीं दिया गया है। तो इस type के क्वेश्चन को अपने कैसे सोल्व करेंगे, इसमें आपको दिया गया है compound interest minus simple interest is equal to सोलह, ये आपको दो साल का अंतर दिया गया है। और इसी प्रकार compound interest minus simple interest is equal to forty, ये आपको तीन साल का दिया गया है। सो चक्र चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का दो साल का अंतर सोलह रुपये है, और चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का तीन साल का अंतर चालीस रुपये है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को कैसे सोल्व करेंगे, इसमें आपको तीन साल दिया गया है हाईएस्ट वैल्यू, इसका मतलब तीन साल लेंगे अपने, तीन लैक्स क्रिएट करेंगे। तीन लैक्स क्रिएट कर ली। अब इसमें सब के सब बॉक्सेज बनाएंगे अपने। जब ये तीनों वैल्यू जो इस type आएगी, अब इसमें इसका निकालते हैं, आगे जब इन दोनों का निकालते हैं इसका मतलब दो बॉक्स, और फिर इसका और निकालेंगे इसका मतलब तीसरा बॉक्स। अब इसमें वैल्यूज़ जो जो दी गई है उनको अपने फिल करेंगे। जैसे आपको दिया गया है दो साल का compound interest और simple interest का डिफरेंस। पहले इन दो साल की बात करते हैं, इन दोनों साल का डिफरेंस है जो सोलह रुपये तो आपको दिया गया है, सोलह रुपये ये डिफरेंस दिया गया है इसका मतलब, और आगे जो तीसरे साल का डिफरेंस है इन तीनों का जो टोटल है वो आपको चालीस रुपये दिया गया है। इसको अपने समझेंगे अब, मतलब आपको दूसरे साल का जो दिया गया है वो है सोलह रुपये और तीसरे साल का चालीस रुपये है। तो ये इसकी वैल्यू है ना, ये इसका सोलह रुपये है, चाहे कितने परसेंट हो, ये इसका सोलह रुपये निकल कर आ गया। इसी प्रकार जो आगे जो वैल्यू हो जाएगी दो में, इसका ही ये परसेंट मतलब सोलह रुपये और इसका वो परसेंट मतलब सोलह रुपये। जो परसेंटेज है अपने को दिया नहीं गया, इसका मतलब ये दोनों तो सोलह सोलह आएगा, ये फिक्स है। अब देखते हैं सोलह और सोलह को टोटल किया तो आपका आ गया बत्तीस, बत्तीस और आठ चालीस। ये जो डिफरेंस आ गया चालीस रुपये और ये आ गया डिफरेंस सोलह रुपये। अब इससे अपने बैक साइड जाके पहले तो इसके निकालेंगे अपने रेट परसेंट। सोलह का कितने परसेंट आठ है, इन दोनों का कॉम्बिनेशन बन रहा है। सोलह की कितने परसेंट दर से आठ रुपये हो रहा है आपका। इसको सोल्व करेंगे तो ये आपका आ जाएगा दो पे, ये जाएगा पाँच पे, तो रेट है जो आपकी आ गई पचास परसेंट। पचास परसेंट दर आ गई आपकी, पचास परसेंट दर यहाँ पे होगी, पचास परसेंट दर ही यहाँ पे होगी और यहाँ पे भी। तो इसको निकालने के लिए इसका पचास परसेंट यानी x का पचास परसेंट इज इक्वल टू, इसको अपने x मान लेते हैं एक बार, x का पचास परसेंट इज इक्वल टू सोलह आपको दिया हुआ है, ये जाएगा x की वैल्यू आ जाएगी सोलह दूना बत्तीस। तो जब ये बत्तीस है तो ये सारी की सारी वैल्यू आपकी बत्तीस बत्तीस आ गई। तो अब अपने को निकालना है मूलधन। मूलधन है जो वो भी पचास परसेंट यानी एक बटा दो, मूलधन का पचास परसेंट की वैल्यू आपको दी गई है बत्तीस रुपये। तो मूलधन निकल के आ जाएगा आपका, मूलधन आएगा बत्तीस गुणा दो यानी चौंसठ रुपये। ये आ गया आपका चौंसठ रुपये मूलधन। इस प्रकार आप इन क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं जिसमें आपको दो साल का डिफरेंस दिया गया है compound interest और simple interest का। जो डिफरेंस दिया गया आपका दो साल का, उसको अपने दो साल में पहले पुट कर लिया, उसके बाद में जो आगे चालीस रुपये डिफरेंस दिया गया है, ये अगर सोलह रुपये है तो इन दोनों की वैल्यू भी सोलह सोलह रुपये आएगी और इसकी आएगी आठ रुपये। तो इस प्रकार इन क्वेश्चन को अपने बैक से जाकर वापस सोल्व कर सकते हैं। अगर इसको अपने फॉर्मूला के बेस से सोल्व करने बैठे तो इसको सोल्व करना बहुत टफ हो जाएगा। तो इस प्रकार इस वजह से अपने सोल्व कर सकते हैं। अब देखते हैं इसके अंदर एक और क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आपको दिया गया है तीसरे साल का ब्याज बहत्तर पॉइंट साठ रुपये है और दर दस परसेंट है, तो मूलधन निकालो। मतलब तीन साल का दिया गया है, सबसे पहले अपने तीन लैक्स क्रिएट कर ली, दस परसेंट यानी एक बटा दस, एक बटा दस और एक बटा दस। आपको मूलधन नहीं दिया गया तो अपने मूलधन को मान लेंगे, इन तीनों का मल्टीप्लाई कराएंगे तो आपका आएगा वन थाउजेंड। ये मैंने मान लिया अपना मूलधन। मूलधन मान लिया एक हज़ार रुपये। अब एक हज़ार रुपये से इस सबको सोल्व करेंगे तो इसकी वैल्यू आ जाएगी सौ, इसकी सौ और इसकी सौ। एक बटा दस से इनको किया और इसको जब एक बटा दस करेंगे तो ये आपकी आ जाएगी दस और इन दोनों का दस दस और इसका एक। ये आपकी आ गई तीनों साल का चक्रवृद्धि ब्याज। अब आपको क्वेश्चन में क्या दिया गया, तीसरे साल का ब्याज बहत्तर पॉइंट साठ रुपये है। तीसरे साल का, तीसरे साल का अपने हिसाब से क्या बन रहा है, एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस यूनिट्स, एक सौ इक्कीस यूनिट्स और ये बोल रहे हैं तीसरे साल का ब्याज है बहत्तर पॉइंट साठ रुपये। तो इस एक सौ इक्कीस यूनिट की वैल्यू आपको दी गई है बहत्तर पॉइंट साठ रुपये। एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी फिर, बहत्तर पॉइंट साठ बटा एक सौ इक्कीस। निकालना कितना है अपने को, मूलधन निकालना है, मतलब एक हज़ार यूनिट्स की वैल्यू इंटू में कर देंगे वन थाउजेंड। जब ये जाएगा बटा में हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो आपका कैंसिल और ये एक सौ इक्कीस पे जाएगा आपका कट होगा और आपका आंसर आ जाएगा छः सौ रुपये। ये आपका आ गया मूलधन। जब इसको काटेंगे तो आपका छः सौ रुपये मूलधन आ जाएगा। तो इस प्रकार इनको सोल्व कर सकते हैं जब आपको तीसरे साल का दिया हो, दूसरे साल का दिया हो या पहले साल का दिया हो या फिर डिफरेंस दिया हो। तो आपका इसी में एक और क्वेश्चन में दिया गया है, एक आदमी पचास हज़ार रुपये तीन साल के लिए चक्रवृद्धि ब्याज पर देता है। यदि ब्याज दर क्रमशः चार परसेंट, दस परसेंट और बीस परसेंट हो तो मिश्रधन निकालो। तो इसके लिए आपको मूलधन दिया गया है पचास हज़ार रुपये और बात कर रहा है तीन साल की। पहले साल की जो ब्याज दर है वो है चार परसेंट यानी एक बटा पच्चीस, दूसरे साल की दस परसेंट यानी एक बटा दस, तीसरे साल की बीस परसेंट यानी एक बटा पाँच। ये आपकी आ गई फ्रैक्शन वैल्यूज। जब इसको सोल्व करेंगे तो आपका पचास हज़ार का चार परसेंट यानी एक बटा पच्चीस कितना होगा, दो हज़ार रुपये। इसी प्रकार एक बटा दस निकालेंगे तो आपका आ जाएगा पाँच हज़ार और एक बटा पाँच की वैल्यू जब फाइंड करेंगे तो आपकी आएगी दस हज़ार। ठीक है, अब इसका दो हज़ार का एक बटा दस निकालेंगे अपने, दो हज़ार का एक बटा दस यानी दो सौ रुपये। अब इसी दो हज़ार का आगे एक बटा पाँच, दो हज़ार का एक बटा पाँच कितना आएगा आपका चार सौ रुपये। आगे देखेंगे पाँच हज़ार का एक बटा पाँच, पाँच हज़ार का एक बटा पाँच कितना आएगा आपका एक हज़ार रुपये। और इसी प्रकार इस दो सौ का जो लास्ट वैल्यू आपकी बच गई उसका भी एक बटा पाँच, दो सौ का एक बटा पाँच आएगा आपका चालीस रुपये। तो ये सब आपकी वैल्यूज आ गई।
ये सब वैल्यूज़ को जब अपने टोटल करेंगे तो ये आ जाएगा आपका compound interest. इन सब का टोटल आपका आएगा अठारह हज़ार छः सौ चालीस रुपये। ये आएगा आपका compound interest. तो क्वेश्चन में आपको क्या बोल रहे हैं, मिश्र धन निकालना है। मिश्र धन कैसे निकालते हैं अपने, मूलधन प्लस ब्याज। मूलधन अपने को पचास हज़ार रुपये दिया गया है, उसमें इस ब्याज जो अपने अभी निकाला है अठारह हज़ार छः सौ चालीस रुपये, इन दोनों को जब ऐड कर देंगे तो ये आपका आएगा अड़सठ हज़ार छः सौ चालीस रुपये आंसर। अगर आपको तीन अलग अलग दर दी गई है तो आप इस प्रकार इनको सोल्व कर सकते हैं। अब देखते हैं फटाफट से एक और क्वेश्चन। आपको क्या दिया गया है, कुछ धन तीन साल के लिए क्रमशः दस परसेंट, बीस परसेंट और साढ़े सोलह परसेंट की दर से चक्रवृद्धि ब्याज पर दिया जाता है। अगर चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर छः सौ साठ रुपये है तो मूलधन निकालो। तो इस क्वेश्चन में आपको तीन साल के लिए दिया गया है और मूलधन आपको दिया नहीं गया हुआ। तीन साल के लिए अपने तीन लैक्स बना लेंगे। दस परसेंट, बीस परसेंट और साढ़े सोलह परसेंट की दर है। दस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू अपनी होती है एक बटा दस, बीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है एक बटा पाँच और साढ़े सोलह परसेंट की सोलह पॉइंट छः छः परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू आपकी होती है एक बटा छः। इन फ्रैक्शन वैल्यूज़ को अपने तीनों कॉलम्स में अलग अलग कंटिन्यू लिख देंगे। ये होगी तीन साल की आपकी। तो अब अपने को ये जो मूलधन है इसको अपने मानना पड़ेगा। तो मूलधन मानने के लिए अपने दस गुणा पाँच गुणा छः इन तीनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा तीन सौ रुपये। तो तीन सौ रुपये अपने मूलधन अपने मान लेंगे। तीन सौ रुपये मानेंगे तो इसको सोल्व करना इजी रहेगा। इसको अब सोल्व करेंगे तो फटाफट आपका आंसर आएगा, ये आ जाएगा साठ और ये आ जाएगा पचास। अब तीस का एक बटा पाँच और निकालेंगे, ये आएगा छः। अब फिर से तीस का एक बटा छः यानी पाँच, साठ का एक बटा छः दस और छः का एक बटा छः एक। तो ये आ गया आपके आंसर। अब आपको क्या दिया गया है, चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर दिया गया आपको छः सौ साठ रुपये। तो इसमें अंतर अंतर कितना आपका, सिर्फ ये जो नीचे नीचे का पोर्शन है ये आपका अंतर, सिर्फ इतना इतना डिफरेंस है, ये सब आपका compound interest और simple interest का डिफरेंस। सिर्फ ये इतना जो ऊपर का पोर्शन है ये आपका बनता है simple interest, और इन सबको जब टोटल करेंगे तो ये आपका बनता है compound interest. और ये जो नीचे नीचे का पोर्शन है ये compound interest और simple interest का डिफरेंस आपका दिखाता है। तो जब इन सबको टोटल करेंगे तो ये आपका बनेगा बाईस यूनिट्स। अब आपको क्वेश्चन में इस बाईस यूनिट्स की वैल्यू आपको दी गई है छः सौ साठ रुपये, यानी compound interest और simple interest का जो डिफरेंस है आपको छः सौ साठ रुपये दिया गया है। जब बाईस यूनिट की वैल्यू छः सौ साठ रुपये है तो एक यूनिट की वैल्यू आपकी आ जाएगी छः सौ साठ बटा बाईस, और आपको निकालना क्या है मूलधन, यानी तीन सौ यूनिट्स की वैल्यू। तीन सौ यूनिट की वैल्यू आ जाएगी छः सौ साठ बटा बाईस इंटू तीन सौ, ये जाएगा आपका तीस पे और नौ हज़ार रुपये आपका आ गया मूलधन। ये आ गया आंसर। अगर आपको तीन अलग अलग वैल्यूज़ दी गई हो, जैसे तीन अलग अलग ब्याज दर आपको दी गई थी इसमें और डिफरेंस दिया गया था, तो इसमें आप आसानी से मूलधन आप इससे निकाल सकते हो। अब इसी के अंदर एक और क्वेश्चन देखते हैं जिसके अंदर आपको ब्याज अर्धवार्षिक देय हो। क्वेश्चन में आपको दिया गया है एक व्यक्ति नौ हज़ार रुपये छः परसेंट की दर से एक साल के लिए उधार लेता है, तो उसे कितने रुपए मिश्र धन वापस देना होगा अगर ब्याज अर्धवार्षिक देय हो। तो इस क्वेश्चन में आपको दिया गया है जब ब्याज अर्धवार्षिक देय हो तो उस कंडीशन में अपने क्या करते हैं। ब्याज अर्धवार्षिक देय हो तो जो आपका समय दिया गया है, समय एक साल आपको दिया गया है, मतलब छः छः महीने की दो किस्तें बनेगी, तो समय को अपने छः छः महीनों में दो में डिवाइड कर लेंगे, मतलब दो पोर्शन बनेंगे इसके। या फिर इसमें अपने बोलते हैं समय दुगना हो जाता है और दर आधी हो जाती है, तो समय दुगना करेंगे तो ये आपका हो जाएगा दो साल, और दर आधी यानी छः परसेंट की बटा में दो यानी तीन परसेंट। पर एक्चुअल में ये एक साल के मतलब दो छः छः महीने की किस्तें बनती है इसके अंदर। तो इस type के क्वेश्चन को अपने सोल्व करने के लिए समय अगर एक साल दिया गया अर्धवार्षिक देय हो तो समय को मतलब दो पोर्शन में डिवाइड कर लेंगे, मतलब आपकी दो लेग्स बनाएंगे और दर को आधी कर लेंगे। दर तीन परसेंट है यानी नौ हज़ार रुपये आपको मूलधन दिया गया है, दर होगी तीन परसेंट यानी तीन बटा सौ, तीन बटा सौ। इस प्रकार अपने इसको सोल्व कर लेंगे। समय जब एक साल था तो एक साल का मतलब एक साल के लिए निकालना होता है, इसके अंदर ब्याज अर्धवार्षिक दे, इसका मतलब समय दुगना हो गया या फिर दो छः छः महीने की इसके अंदर बन गई। तो इसको सोल्व करेंगे तो आपका बनेगा ये दो सौ सत्तर, दो सौ सत्तर और दो सौ सत्तर का तीन बटा सौ आपका होगा आठ पॉइंट एक। इन सब का जो टोटल आएगा आपका वो बनेगा पाँच सौ अड़तालीस पॉइंट एक रुपये। और मिश्र धन आपको निकालना है तो मिश्र धन होगा मूलधन प्लस ब्याज। मूलधन आपका नौ हज़ार, ब्याज आ गया पाँच सौ अड़तालीस पॉइंट एक, तो ये बन गया नौ हज़ार पाँच सौ अड़तालीस पॉइंट एक रुपये आपका मिश्र धन। ये आपका जब ब्याज दे अर्धवार्षिक हो। इसी के अंदर आपका आज का एक लास्ट क्वेश्चन। तो आज का आपका लास्ट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में आपको दिया गया है, एक व्यक्ति दस हज़ार रुपये चालीस परसेंट की दर से एक साल के लिए उधार लेता है, तो उसे कितने रुपये मिश्र धन वापस देना होगा और ब्याज तिमाही देय हो। तिमाही देय होगा, इसका मतलब जो एक साल है वो आपकी तीन तीन महीने की चार किस्त बनेगी, तीन तीन मंथ्स की आपकी चार किस्तें बनेगी, तीन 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 यानी बारह मंथ्स। और इसी प्रकार जो आपकी रेट है जो चालीस परसेंट दी गई है इसकी बटा में चार हो जाएगा, यानी दस परसेंट रह जाएगी। और अब इस क्वेश्चन को अपने सोल्व करते हैं। जब आपके इस एक साल को अपने चार जगह यानी कि एक साल आपका हो जाएगा चार बार, यानी तीन तीन महीने का आपने चार बार निकालेंगे। इसमें हर तीन महीने में आपका जो ब्याज है वो दिया है, तो दस परसेंट चालीस परसेंट आपको दिया गया है, उसका दस परसेंट रह जाएगा, यानी बटा में चार कर लेंगे। जब तिमाही दिया हो तो इस प्रकार इन क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। दस परसेंट यानी एक बटा दस, एक बटा दस, एक बटा दस और एक बटा दस। टोटल आपको अमाउंट कितनी दी गई है, दस हज़ार रुपये दिया गया है। दस हज़ार रुपये का निकालना है तो ये आ जाएगा हज़ार रुपये, हज़ार, हज़ार और हज़ार। जब इसका निकालेंगे इसमें इसका आएगा हंड्रेड रुपीज़, और यहाँ पे इन तीनों का, इन दोनों का जब निकालेंगे हंड्रेड, इसका हंड्रेड और इसका टेन, आगे इन सब का, इसका हंड्रेड, इसका हंड्रेड और इसका हंड्रेड, इन तीनों का हंड्रेड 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 यानी थ्री हंड्रेड, और इन, इन तीनों का यानी तीन सौ का दस परसेंट यानी ये आ गया आपका तीस, और दस का दस परसेंट यानी एक। तो इन जब सबको टोटल करेंगे अपने तो ये आपका बनेगा चार हज़ार छः सौ इकतालीस रुपये, और जो मिश्र धन आपका वो बन जाएगा दस हज़ार प्लस चार हज़ार छः सौ इकतालीस रुपये। इन तीनों को टोटल करेंगे तो आपका बनेगा चौदह हज़ार छः सौ इकतालीस रुपये। ये आपका आ गया मिश्र धन। तो इस प्रकार से अपने चक्रवृद्धि ब्याज के क्वेश्चन को इस technique से बिल्कुल आसानी से सोल्व कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में अपने सब अलग-अलग type के क्वेश्चंस किए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक और नए concept के साथ। Thank you.